हेलो हेलो मेरे को चीकू मोमोज, कैसे हैं आप लोग यार? बहुत ही भव्य ये वाला सेशन, क्योंकि इसमें हम बात करने वाले हैं MIT manipal के बारे में। आपने पढ़ ही लिया होगा। मैं इस सेशन के अंदर आपको MIT manipal की हर एक सच्चाई के बारे में बताऊंगा, इसके प्लेसमेंट्स के बारे में बताऊंगा, फीस के बारे में बताऊंगा और आखिरी में कंपैरिजन भी बताऊंगा कि बाकी जितने भी बड़े-बड़े प्राइवेट कॉलेजेस हैं जिनका दावा है कि वो इंडिया के टॉप प्राइवेट कॉलेज हैं, उनसे manipal का कंपैरिजन कैसा रहता है। manipal के अंदर होने वाली कॉन्ट्रोवर्सीज को भी मैं पूरी तरह आपके सामने डिटेल में बताने वाला हूं। तो सबसे पहले आप लोग कमेंट करके बताइए क्या आपको मेरी आवाज आ रही है, क्या आप फुल जोश में हैं, क्या आपने इस एग्जाम का फॉर्म भर रखा है। अगर नहीं भी भरा तो प्लीज ये वीडियो को पूरा आखिर तक देखिए, क्योंकि आपको कंपैरिजन से पता चलेगा कि सारे के सारे प्राइवेट कॉलेज कौन से अच्छे हैं और कौन से किस तरह से किस लेवल पे आते हैं। आपको यह भी पता चलेगा इस वीडियो को देखने के बाद कि आपके चॉइस का अगर कोई प्राइवेट कॉलेज है तो उसकी फी कितनी है, एवरेज प्लेसमेंट कंपैरिजन में कितना है, हाईएस्ट प्लेसमेंट कितना है कंपैरिजन में, ये सारे के सारे कंपैरिजन आखिरी में पता चलेंगे। manipal का कंट्रोवर्सी भी है आखिरी में, तो ध्यान से देखिएगा भैया। शुरू करते हैं हम हमारा भव्य सा सेशन। क्या सभी प्राणी यहां पर मेरी आवाज सुन पा रहे हैं? अगर सुन पा रहे हैं आवाज तो कमेंट करके बताइए भैया। यार चीकू भैया सब कुछ क्लियर है, जीवन एकदम सही है? अरे भाई जे का हो गया चीकू भैया, जीवन एकदम सही है, सब कुछ क्लियर है। इनेबल एडिटिंग नहीं करी थी, कोई बात नहीं, अब एडिट कर पाएंगे। वाह ओके। बड़े बड़े जीवन में छोटी छोटी कठिनाइयां तो होती रहती हैं सेन्योरिता। अब यहां पर हम जानेंगे manipal के बारे में हर एक सच, पूरी की पूरी शॉकिंग आपको रिपोर्ट दी जाएगी manipal के बारे में। अच्छा, मैंने गोला यहां पे लगा दिया, ये टेलीग्राम ग्रुप है, इसी के ऊपर आपको इस कंपैरिजन का पीडीएफ भी मिल जाएगा। ये पीडीएफ हो ना हो, आपके काम की जो दूसरी चीजें हैं वो आपको इस सेशन के अंदर मिलती रहेगी, क्योंकि टेलीग्राम ग्रुप पे हर एक चीज अपडेट होती रहती है। थोड़े थोड़े दिन में टेलीग्राम लाइव भी होता रहता है, तो यहां पर आपसे अच्छा कनेक्शन होता है। एक ग्रुप भी बना हुआ है जिसमें आप लोग आपस में बात कर सकते हैं, तो उस ग्रुप को भी मत छोड़िएगा। बहुत ही प्यारी कम्युनिटी है, जरूर इस कम्युनिटी का हिस्सा बनिए अगर आपका सपना जेईई एडवांस या जेईई मेंस है तो। क्लियर है? चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं MIT का रिव्यू। इसमें हम जानेंगे बेटा MIT Manipal Institute of Technology Manipal के नाम से जाना जाता है। पहले कुछ सालों में इस इंस्टीट्यूट के ऊपर कई तरह के कंट्रोवर्सीज होते रहे, जिनके बारे में मैं आपको आखिरी में जरूर बताऊंगा। वो कंट्रोवर्सीज झेलता हुआ ये इंस्टीट्यूट काफी ग्रो करा है और इसने अपना अच्छा खासा नाम स्टेब्लिश किया है। 1957 का भारत के सबसे पुराने, समझ रहे हो, थापर वगैरह जो पुराने कॉलेजेस में से उस समय का कॉलेज है, ठीक है, काफी ज्यादा पुराना ये कॉलेज है आ, इंडिया के अंदर, ठीक। इसके बाद इसका बजट वगैरह तो काफी, आ, अब बजट तो क्या है, प्राइवेट कॉलेज है, खुद ही के ऊपर खुद का खर्चा करता है, अपने खर्चे पे जिंदा रहता है। इसकी जो वेबसाइट है वो ये वाली है, जो भी अपडेट है वो आपको इस पे मिल जाएंगे। एक चौंकाने वाला तथ्य यह है, वेबसाइट के आखिरी में ये लिखा हुआ है। कितने लोग जानते हैं इस तथ्य के बारे में? क्या ये लिखा हुआ होना अच्छी बात है, बुरी बात है, या कोई दिक्कत नहीं है, होता है सर, नॉर्मल है, आप बता सकते हैं, क्योंकि काफी अच्छे से ये हर एक चीज को बताया गया है। क्लियर? अब यहां पे आपको कमेंट करके बताना ये जो चीज लिखी हुई है, ये लिखा होना अच्छी बात, बुरी बात या कुछ नहीं, नॉर्मल है। ठीक है, अब यहां आगे बढ़ते हैं। इसकी जो एनआईआरएफ रैंक है, इसकी जो एनआईआरएफ रैंक है वो एनआईआरएफ रैंक कितनी आ गई, 53, सॉरी 55। अब बेटा ये एनआईआरएफ रैंक में ग्रो कर रहा है। पहले इसकी एनआईआरएफ रैंक काफी नीचे आती थी, पर ये एनआईआरएफ रैंक में धीरे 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 ऊपर जाता जा रहा है। अच्छा, इसका देखो मैं आपको लोकेशन बताता हूं, है ना। तो manipal की जो लोकेशन है वो इतना बहुत ही बड़ा कॉलेज है। अब manipal बेटा एक छोटी मोटी यूनिवर्सिटी नहीं है, इसमें पचासों तरह की चीजें हैं। manipal के अंदर आपको क्या क्या मिल जाएगा, manipal के अंदर, manipal university के अंदर आपको दूसरे बहुत सारे डिसिप्लिन मिल जाएंगे। इसके आसपास manipal के खुद के और दूसरे डिसिप्लिन के भी काफी सारे बड़े बड़े कॉलेजेस आपको देखने को मिलेंगे। तो क्राउड तो ऐसा होगा कि आपको मजा आ जाएगा कि भाई क्या ही जीवन है और क्या ही मतलब मस्त एकदम सब कुछ सॉर्टेड चल रहा है। तुम्हें घूमना फिरना मतलब ऐसा लगेगा ही नहीं। भारत के हर कोने से कुछ फॉरेन स्टूडेंट्स भी आपको देखने को मिलेंगे और काफी ज्यादा अच्छा इंटरेक्टिव वाला लेवल रहेगा, इंटेलेक्चुअल लेवल अच्छा रहेगा। काफी क्रिएटिव बच्चे आते हैं, कुछ बच्चे जो फॉरेन एक्सचेंज के आते हैं, अलग-अलग, अ, अ, इंडिया के कोने से आते हैं, तो एक बहुत बढ़िया यहाँ पर आपको वैरायटी ऑफ स्टूडेंट्स देखने को मिलते हैं, सीखने को भी अच्छा मिलता है। आपके ग्रुप में एक जो मूवीज में दिखाते हैं उस तरह का आपका ग्रुप मिल सकता है। कोई भारत के इस कोने से स्टूडेंट है, कोई उस कोने से स्टूडेंट है, कोई कहीं से, एक आध फॉरेनर आपने पकड़ लिया आपके ग्रुप में, गजब का ग्रुप बनेगा। ठीक है, अब यहाँ पर हर तरह की फैसिलिटी है। मैं आपको और बताता हूँ, इसका कैंपस देखो आप, manipal university का कैंपस, ठीक है, बहुत ही सुंदर बिल्डिंग। पहली बात तो ये साउथ इंडिया में कैंपस है, हरियाली से भरा पड़ा। उसके बाद बिल्डिंग बहुत सुंदर, बिल्डिंग बहुत सुंदर होने के बाद जो इसकी लोकेशन है वो लोकेशन इतनी सही जगह पे है भाई, इसके अगल बगल घूमने की जगह तो मतलब तुम बोलोगे यार कि मैंने कॉलेज लाइफ में ही दुनिया देख ली, इतनी सुंदर जगह इस कॉलेज की लोकेशन है। मैं आपको हर एक चीज बताता हूं, इस कॉलेज के अंदर ये सभी चीजें हैं जो एक अच्छे कॉलेज के अंदर होनी चाहिए, जैसे libraries, libraries, innovation centre, student club, placement centre, हर एक तरह की चीज है। पर मैं आपको बताता हूं लाइब्रेरीज, भाई इतनी सारी लाइब्रेरीज हैं, मतलब दूसरे कॉलेज में एक सेंट्रल लाइब्रेरी होती है, इस कॉलेज में एक तो मैं आपको जैसे बता रहा हूं इंस्टीट्यूशन बहुत सारे हैं, हदी इंस्टीट्यूशन है, ये वाला इंस्टीट्यूशन भी है, वो वाला इंस्टीट्यूशन भी है, फार्मा है, मेडिकल है, हर एक तरह का इंस्टीट्यूशन यहाँ पे अवेलेबल है। उन सबकी भाई कितनी सारी लाइब्रेरीज हैं, आपको ऐसा हो ही नहीं सकता कि कोई बुक आप ढूंढ रहे हो वो आपको ना मिले, और अगर किसी और ने इशू करा रखी तो आप दूसरी लाइब्रेरी में वो बुक ले सकते हो। गजब का सिस्टम। इसके बाद देखो बेटा यहां पर क्या होता है, बिजनेस जो इंक्यूबेशन सेंटर होता है, बिजनेस इंक्यूबेटर होते हैं, तो जो बहुत ज्यादा स्टार्टअप इंथुजियास्ट है, चीकू भैया हमें तो स्टार्टअप ही करना है, हमें तो भैया एकदम खतरनाक अलग लेवल पे कुछ काम करना है। तो बेटा कॉलेज के अंदर मैं आपको अभी बोल दे रहा हूं, अगर तुम एक इंजीनियर हो, आप थोड़ा सा भी डाइसी हो कि यार मुझे स्टार्टअप भी करना है, यार मुझे नौकरी भी मिल जाएगी, या फिर मेरे अंदर वो चीज है, मुझे ऐसा कुछ करना है जिससे मैं पैसा कमा सकूं, तुम्हें दिखता है कि यार लोगों को दिक्कत है, तो आप सोचते हो कि नहीं मैं इसके लिए कुछ अलग स्टार्टअप कर सकता हूं, तुम्हें लगता है कि लोगों की तुम प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो, तुम जैसे स्टार्टअप वाले कुछ लोग हो, तो बेटा कॉलेज वो वाला जरूर लेना जिसमें इंक्यूबेटर हो या इंक्यूबेशन, जो यहां पर इस तरह का बिजनेस इंक्यूबेटर्स या बिजनेस इंक्यूबेशन वाली सोसाइटीज, क्लब्स कॉलेज में हो, जरूर लेना। आईआईटी अगर आपको नहीं मिल रहा कोई दिक्कत नहीं, ऐसा एनआईटी लो जिसमें स्टार्टअप और एंटरप्रेन्योरशिप का बहुत अच्छा माहौल हो, ठीक, आपका लाइफ सेट हो जाएगी अगर ऐसा कुछ हुआ तो। तो यहां पे एक वो बहुत ही अच्छा और बहुत ज्यादा वास्ट इंक्यूबेटर है बिजनेस का, क्लियर। इसके अलावा देखो बेटा यहां पर ये एक ऐसा कॉलेज है, मेरी बात ध्यान से सुनना बेटा, बहुत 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 खतरनाक चीज बता रहा हूं। मैंने लगभग मतलब कितने ही सारे कॉलेज के रिव्यू कर दिए, पर ये जो चीज मैं आज बोल रहा हूं ये मैंने किसी कॉलेज के लिए नहीं बोली। ये एक ऐसा प्राइवेट कॉलेज है जिसमें बच्चे ये बनाते हैं बेटा, ये जो कार है एकदम जीरो से बनाते हैं। मैं आपको काफी ज्यादा बार बता चुका हूं कि फार्मूला रेस की जो कार्स होती हैं वो इस कॉलेज में बच्चे बनाते हैं, पर कई सारे कॉलेज में बनती है। आईआईटी दिल्ली में तो बहुत ज्यादा, काफी सारी यूनिवर्सिटीज में हमने देखा कि भैया ये वाली चीज को बहुत प्रमोट किया जाता है। लेकिन ये एक ऐसा कॉलेज है जहां पे बच्चों के लिए बेटा, क्या आप समझ पा रहे हो, रॉकेटरी टीम, यहां पे देखो thrust MIT is one of the country's first rocketry team. एकमात्र ऐसा कॉलेज है, या सबसे पहला, अब तो पहले एकमात्र था पर अब तो सबसे पहला एक ऐसा कॉलेज है, आईआईटीज भी नहीं है, एकमात्र ऐसा कॉलेज था जिसने रॉकेटरी टीम इस कॉलेज से लॉन्च करी। जैसा कि मैंने एक वीडियो भी लिया था एरोस्पेस पे कि भैया आजकल एरोस्पेस का बहुत ज्यादा ट्रेंड बढ़ रहा है, लोग इंडिया में प्राइवेट कंपनी, जैसे इस, इलॉन मस्क ने खोल रखा है अपना स्पेस एक्स, वैसे प्राइवेट कंपनी इंडिया में खुल रहे हैं। तो वैसी चीजों को मोटिवेट करने के लिए यहाँ का थ्रस्ट एमआईटी करके एक टीम बनी जो पहली रॉकेटरी टीम थी। ये तो कुछ भी नहीं, इसके अलावा देखो इन लोगों ने इन लोगों ने प्रोजेक्ट मनस बनाया। ये प्रोजेक्ट मनस क्या था, एआई रोबोटिक्स टीम थी। ये भी यहाँ की एक बहुत पॉपुलर और फेमस टीम है जो अलग-अलग लेवल पे कंपीट करती है। और इसके ऊपर, और इसके ऊपर मार्स रोवर manipal के अंदर बेटा आप इमेजिन कर सकते हो इंडिया में कितने कॉलेज हैं जो मार्स रोवर जैसी कोई चीज को बना रहे हैं बेटा। One of the most recent endeavour इनकी है, जो एकदम ताजी ताजी बात है, इन लोगों ने देखो मार्स रोवर डेवलप किया है।
क्लियर है? यहाँ के बच्चे, और इसमें ये नहीं है कि मैं कंप्यूटर साइंस लूंगा, मैं मैकेनिकल लूंगा, मैं इलेक्ट्रिकल लूंगा। बेटा जब आप स्पेस में जाते हो ना, स्पेस ये नहीं पूछता तेरे पास कौन सी डिग्री, कौन सी ब्रांच से है, स्पेस पूछता है do you know to survive, and to survival you know need to know the science. समझ गए? तो बेटा आपको साइंस पता होनी चाहिए, आपको टेक्नोलॉजी से अपनी जान बचाते आना चाहिए, टेक्नोलॉजी को यूज करके नेचर से लड़ते आना चाहिए। वो चीज आप लोग एक मार्स रोवर या फिर ऐसी कोई चीज जो स्पेस में काम करे वो बनाने में सीखते हो। रॉकेट साइंस उसी चीज का नाम है। मार्स रोवर बनाया यहाँ के बच्चों ने, गजब की बात। मतलब मार्स रोवर ऐसा नहीं कि जो मार्स रोवर में गया है लिटरली वही वाली चीज, पर हाँ यहाँ की जो टीम है उसने इस तरह के इन्वायरमेंट में एक्सप्लोरेशन के लिए जो रोवर्स यूज हो सकते हैं वो रोवर्स के ऊपर काम करा है। समझ रहे हो? इन्होंने उसका मॉडल, प्रोटोटाइप, ये सब चीज बनाई है। अगर आप इस चीज की चीज में इंटरेस्टेड हो तो ये भी यहाँ पर एक बहुत बड़ी चीज है जो कि दूसरे प्राइवेट कॉलेज अपनी साइट्स पे नहीं दिखाते, या तो वहां पे होती नहीं है या वो दिखाते नहीं है, पर ये इन्होंने एक्सप्लिसिटली अपने बारे में, अपने स्टूडेंट्स के अचीवमेंट्स के बारे में बताया है। कितने लोगों को यार ये चीज में इंटरेस्ट है, जरा कमेंट करके बता दो कितने लोग ऐसे हैं जिनको इस तरह की चीज में इंटरेस्ट है कि यार गजब की चीज बताया यार चीकू गया। ठीक है, इसके बाद मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे अलग-अलग तरह के क्लब होते हैं। देखो माफिया म्यूजिक क्लब जो आपके लिए किस चीज के लिए आर्किटेक्चर डिपार्टमेंट का क्लब है। अलग-अलग डिपार्टमेंट्स ने अपने अपने क्लब बना रखे हैं। मैथमेटिक्स का क्लब है, रेडेक्स क्लब है, ठीक है। इसके बाद एस्ट्रोनॉमी क्लब है, यही वाला रॉकेट का मतलब अच्छा खासा यहाँ पे मामला है, ठीक है। रोटरैक्ट क्लब इंडिया के मोस्ट पॉपुलर क्लब्स में से आता है। रोटरैक्ट क्लब इंडिया के मोस्ट पॉपुलर क्लब्स में से आता है। और जो जो बड़े बड़े लोग होते हैं, बड़े बड़े कॉलेजेस में ये क्लब बहुत पुराना और बहुत बड़ा होता है। इसके जो प्रेसिडेंट्स बनते हैं हर बार वो एक आ, मतलब आप समझ लो कि ऑल इंडिया लेवल की ऑर्गेनाइजेशन के रिप्रेजेंटेटिव बन रहे हैं। और बड़े बड़े जो लोग कहीं कंपनी में कोई सीईओ है या फिर मैनेजर हैं वो इस क्लब्स में पार्टिसिपेट किया या प्रेसिडेंट रहे हुए हैं, उनका तो अच्छा होता ही है। इसके बाद बेटा अलग अलग तरह के क्लब है, फोटोग्राफी क्लब, टेक्निकल क्लब, हर तरह के क्लब यहाँ पे अवेलेबल है। सबसे पहले बात करते हैं इनोवेशन सेंटर की। इनोवेशन सेंटर्स में क्या होता है बेटा? इनोवेशन सेंटर में बहुत तरह के काम होते हैं। आपको अलग अलग तरह के एग्जीबिशंस लग रहे होते हैं वहां पे, अलग अलग तरह की वहां पर वर्कशॉप्स चल रही होती है। इनोवेशन सेंटर्स एक बहुत हैपनिंग जगह होती है। अगर आप वहां पे घूम रहे हो फिर रहे हो तो आपको पता चलता रहेगा कि इनोवेशन सेंटर में आज कुछ नया हो रहा है। ये चीजें वहां पे हर कॉलेज में होती रहती हैं। इसके बाद देखो बेटा यहाँ पे कन्वेंशन सेंटर वगैरह भी हैं जहां पर इसी तरह के कुछ ना कुछ प्रोग्राम्स वगैरह चलते रहते हैं जो प्रॉपर यहाँ का रिप्रेजेंटेशन दिखाते हैं कि भैया कॉलेज में कौन आ रहा है, सेलिब्रिटीज आ रहे हैं, या फिर कॉलेज में कोई इंडोर पूरा ड्रामाटिक्स वाली टीम आ गई या कोई स्टेज परफॉर्मेंस करने वाले लोग आ गए, वो वाली चीज अगर हो रही है तो वो इस तरह के सेंटर्स पे होती रहती है। आप देखोगे अलग अलग तरह की सारी की सारी फैसिलिटीज, टॉप क्लास फैसिलिटीज। अब इसके आसपास घूमने की जगह कौन कौन सी है तो बेटा कुर्ग, गोवा, इसके बाद जॉग फॉल्स, गोकर्णा।
कापू बीच, केरला, ये सारी की सारी प्लेसेस इसके आसपास घूमने की है। अब सबसे बड़ी बात क्या होती है कि अगर आप कॉलेज में हो, आपकी चार दिन की छुट्टी लग गई है, तो आपको ना देखो, मैं सिंपल सी बात आपको बताता हूं, शायद आपको रियलाइज आज हो ना हो, पर एक बात आपको पता चलेगी कि घूमने का मजा, सोलो ट्रेवलिंग एक अलग चीज होती है, पर घूमने का मजा दोस्तों के साथ है। और अगर आपका कॉलेज एक ऐसी जगह आता है, मतलब मैं ये नहीं बोल रहा कि manipal ही लो, पर आपका कॉलेज एक ऐसी जगह है जहां से आसपास घूमने की जगह बहुत मस्त मस्त है, एकदम सस्ते में तुम गए, एक दिन में बस में बैठ के रात भर में गए, सुबह वापस आ गए, दिन भर घूम के, ऐसी आसपास की जगह में आपका कॉलेज है, आपकी लाइफ, कॉलेज लाइफ बहुत मस्त हो जाएगी, क्योंकि फिर आप अपने दोस्तों के साथ अलग-अलग जगह एक्सप्लोर करोगे, मस्त इंजॉय करोगे और बहुत ही ज्यादा हैपनिंग आपकी कॉलेज लाइफ हो जाएगी यार। तो बेटा ये जो चीज है ना, आप लिटरली हैपनिंग बना देती है। अगर आप वहां पे जॉब कर रहे हो ना उस जगह के आसपास, तो शायद मुश्किल हो जाए। जैसे आज मैं जॉब कर रहा हूँ, खैर मैं तो बहुत घूमता फिरता हूँ, पर आजकल जैसे अगर मैं जॉब कर रहा हूँ तो मेरे लिए जाना फिर भी टफ है, और सारे लोगों को एक साथ छुट्टी मिलना और वो सब होना बहुत टफ हो जाता है। पर कॉलेज में तो सबकी एक साथ छुट्टी होगी, सब बड़ा ग्रुप घूमने जाएगा, मजा आ जाता है इस तरह की चीजों, ठीक है। अब यहाँ पे देखो बेटा, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स है जिसमें बहुत सारे स्पोर्ट्स के अलग-अलग लेवल के गेम है, जिम्नेजियम, जॉगिंग ट्रैक, हर एक चीज यहाँ पे अवेलेबल है। फुल, फुल ऑन क्वालिटी में पूरा की पूरा स्पोर्ट्स जैसा हर कॉलेज में होता है, एकदम वर्ल्ड क्लास स्पोर्ट्स यहाँ पे अवेलेबल, ठीक है। यहाँ के जो टेक फेस्ट होता है, टेक तत्वा और रेवल्स, ये यहाँ का कन-, ये यहाँ का कल्चरल फेस्ट है, टेक फेस्ट है। टेक फेस्ट और कल्चरल फेस्ट इतने बड़े लेवल पे होता है क्योंकि बेटा उस रीजन में manipal की बहुत रिस्पेक्ट है और manipal एक काफी रेपुटेटेड, महंगा और अच्छा कॉलेज है। अब जब ये महंगा और एक अच्छा कॉलेज होता है, यहाँ पे कोई फेस्ट होता है, तो जो लोग इन्वेस्टमेंट देते हैं, जो लोग यहाँ पे एंट्री फीस देते हैं, वो भी अच्छी खासी होती है। जब अच्छी खासी होती है तो बजट बड़ा होता है, बजट बड़ा होता है तो यहाँ पे बड़े-बड़े सेलिब्रिटी और एक अलग लेवल पे बहुत बड़े-बड़े प्रोग्राम्स और यहाँ पर किए जाते हैं, और वो और, और वो ऑर्गेनाइज कौन करता है? आप जैसे बच्चे। तो बेटा गजब की यहाँ पे एनर्जी लगती है, गजब का डेडिकेशन लगता है, बहुत सारी चीजें यहाँ पे आप लोगों को सीखने को भी मिलती है इस तरह के ऑर्गेनाइजेशन में। जैसे आप देख रहे हो फरहान अख्तर यहाँ पे परफॉर्म कर रहे हैं, तो आपको काफी ज्यादा प्रोग्राम्स ऐसे मिल जाएंगे जो इस कॉलेज में ऑर्गेनाइज हुए हैं और बड़े-बड़े लोगों ने आके यहाँ पे, अ, पार्टिसिपेट किया है। इसके अलावा बेटा हॉस्टल फैसिलिटी यहाँ पर है, बहुत अच्छे हॉस्टल है। आप हॉस्टल का रूम देखिए, हॉस्टल में वाईफाई वगैरह, खाना पीना, ये सारी की सारी चीजें, कैफेटेरिया एक बजे रात तक ओपन होता है, ठीक है, सोलर पैनल वगैरह वो सब लगे हुए हैं, पानी। अब आप हॉस्टल के रूम देखिए, बहुत ज्यादा कंफर्टेबल, सेसी एकदम और ऑसम रूम फैसिलिटी है, जैसी प्राइवेट कॉलेजेस में होती है। सारे प्राइवेट कॉलेजेस में लगभग रूम हॉस्टल्स की फैसिलिटी बहुत अच्छी होती है, ठीक है। इसके अलावा हॉस्टल की मेस है, आप खुद देख रहे हो बेटा, ये मेस है, मैं खुद ही देख रहा हूं यार, देख रहे हो मेस के इंफ्रास्ट्रक्चर में कितना खर्चा किया है, टिफिन जैसी तो मेस दिख रही है।
अजीब सा इधर कुछ खुलेगा टाइप्स, है ना। तो अपने आप में इन्होंने काफी ज्यादा अच्छा पूरा की पूरा सिस्टम बनाया है यहाँ पे। अब देखो अपन बात कर लेते हैं फी की, क्योंकि बेटा इतना सब बता रहे हो तो खर्चा तो बड़ा हो गई। अब यहाँ देखो बेटा, इसमें ना सारे सेमेस्टर्स की फी मिला करके, जैसे ये तो हॉस्टल फी है, हाँ यहाँ पे हॉस्टल की जो फी है वो हॉस्टल की फी आपको, अगर आप सिंगल रहना चाहते हो तो ऑब्वियसली बहुत ही महंगी पड़ने वाली है, पर अगर आप एकदम ग्रुप में रहना चाह रहे हो, कॉमन रूम डॉर्मेट्री वगैरह में रहना चाह रहे हो, तो आपको लगभग एक लाख तक पड़ जाएगी, ठीक है। तो मिनिमम से मिनिमम एक लाख। डॉर्मेट्री में नहीं रहना चाह रहे आप, सिंगल डबल शेयरिंग में रहना चाह रहे हो, तो एक लाख से ऊपर एक लाख बीस हजार, एक लाख अठारह हजार ऐसे तक चली जाती है, ठीक है। इसके बाद जो कॉलेज की इसकी हॉस्टल की फी के अलावा जो इसके अंदर कोर्सेज हैं वो मैं बता देता हूँ। अच्छा इसमें फी नहीं लिखी हुई है क्या, एक मिनट रुके। अब यहाँ पे कोर्सेज कौन कौन से हैं manipal के अंदर वो मैं आपको बता देता हूँ। तो कोर्सेज सबसे पहले bachelor of architecture, bachelor of design, design में तो आप लोगों को अभी है नहीं तो मैं आपको ये वाले कोर्सेज बता देता हूँ। इसमें कंप्यूटर साइंस के अलावा देखो डाटा साइंसेज, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और साइबर। बेटा ये जो यहाँ का कोर्स है काफी महंगा, और ये जो यहाँ का कोर्स है ये काफी महंगा और काफी ज्यादा, एक मिनट सॉरी, आपको नॉइस में तो दिक्कत नहीं आ रही ना, इशू आ रहा है क्या कुछ वॉइस में? मेरी वॉइस क्लियर आ रही है? तो यहाँ देखो, यहाँ का ये जो कोर्स है साइबर फिजिक्स साइबर फिजिकल सिस्टम वाला, ये भी बहुत अच्छा और काफी जाना माना कोर्स में से एक है। कंप्यूटर साइंस तो ऑब्वियसली है, ये साइबर सिक्योरिटी वाला, डाटा साइंस, एआई, इसमें स्पेशलाइजेशन आपके पास अवेलेबल है। एआई मशीन लर्निंग भी यहाँ पर अवेलेबल है, ठीक है। यहाँ के एलुमनाइज देखिए, काफी बड़े बड़े लोग। सत्या नडेला, क्या आप इनके बारे में जानते हैं? नीचे वाला मैं कुछ नहीं बताऊंगा। क्या आप इनके बारे में जानते हैं कौन है ये? भैया जानते हैं क्या क्या आप इनके बारे में? ये manipal से ही पास्ड आउट है बेटा। manipal के one of the सब one of the biggest alumni है, माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ बेटा। आज एक इंडियन जो MIT से पढ़े हुए हैं, MIT manipal से पढ़े हुए हैं, वो माइक्रोसॉफ्ट का सीईओ है। तो बहुत बड़ी बात है एक इंडियन के लिए बेटा ये सत्या नडेला का वहां पर होना, ठीक है। पंकज ओसवाल का आपने नाम सुना होगा बेटा, ठीक है। ये पंकज ओसवाल आ, काफी ज्यादा इन्वेस्टमेंट और इस तरह की चीजों में आपने नाम सुना ही होगा। इसके अलावा कहाँ गए, हाँ, राजीव सूरी बहुत ही फेमस पर्सनालिटी हैं। ये सभी लोग यहाँ से पास्ड आउट हैं, ठीक है। तो यहाँ की बड़े बड़े रिसर्च है, ऐसे ऐसे चीजों पे रिसर्च होता है जो यहाँ पे लार्ज स्केल पे इंडिया की ग्रोथ को इम्पैक्ट करता है। ये वाली रिसर्च इस कॉलेज के अंदर होती रहती है, ठीक है। इसके अलावा देखिए यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्या है, इसमें एलिजिबिलिटी ट्वेल्थ पास होना चाहिए, बाकी सारे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स आपके कंपलसरी सब्जेक्ट होना चाहिए, कुछ 50% मार्क्स आपकी एलिजिबिलिटी होनी चाहिए। ये एडमिशन कैसे लेता है, है ना, तो ये एडमिशन अपनी खुद की एग्जाम से लेता है, ठीक है। तो manipal अपनी खुद की एग्जाम कंडक्ट कराता है, उससे आपका एडमिशन होता है। अब उसमें कट ऑफ क्या है, अगर आप टॉप 500 में आए हो तो ही आपको कंप्यूटर साइंस मिलेगी।
अगर टॉप 500 में आए हो तो ही आपको कंप्यूटर साइंस मिलेगी, अदरवाइज आपको कंप्यूटर साइंस नहीं मिलने वाली। और इसमें क्लोजिंग रैंक कहाँ तक है, तो आपको पैंतीस हजार तक इसमें रैंक पे मिल जाता है। अब अपन बात करेंगे यहाँ के प्लेसमेंट्स की। तो प्लेसमेंट्स का जो स्टेट्स है, मतलब इन्होंने प्लेसमेंट का जो क्लेम करा है कि भैया हमारे यहाँ प्लेसमेंट ऐसे हैं, तो प्लेसमेंट बहुत हाई इन्होंने क्लेम कर रखे हैं। जरा ध्यान से देखिए, इनके जो प्लेसमेंट है तो 50 ऑफर, मतलब शुरू के जो टॉप 50 ऑफर हैं वो उनका एवरेज 36 लाख है, 100 ऑफर का एवरेज 30 लाख है, 150 ऑफर का इतना है, मतलब 250 बच्चे इस कॉलेज के 22 लाख के ऊपर प्लेस्ड हुए। समझ रहे हो, 250 बच्चे इस कॉलेज के 22 लाख के ऊपर प्लेस्ड हुए हैं। ठीक, अब ठीक है, अब यहां पर एवरेज पैकेज देखिए, इन लोगों ने एवरेज पैकेज साढ़े बारह लाख, मतलब लगभग साढ़े बारह लाख क्लेम किया है। बेटा साढ़े बारह लाख एवरेज आप समझ रहे हो, भारत का जितने भी प्राइवेट कॉलेज हैं बिट्स वगैरह को हटा करके कोई और प्राइवेट कॉलेज इतना ज्यादा एवरेज पैकेज क्लेम ही नहीं करता। मैं सच और गलत की बात ही नहीं कर रहा, मैं बात कर रहा हूं क्लेम करने की। तो इंडिया का कोई भी कॉलेज जो प्राइवेट कॉलेज है इतना ज्यादा एवरेज पैकेज क्लेम करता ही नहीं है। मैं आपको कंपैरिजन दिखाऊंगा, आपको यकीन होगा कि यार आखिरी में कंपैरिजन दिखा रहा है आदमी, उसमें हम देख लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे देखो इसका हाईएस्ट पैकेज जो है लगभग 55 लाख का हाईएस्ट पैकेज है, ये इन्होंने सही सही बताया। और ये इंडिया का है, डोमेस्टिक है, ऐसा नहीं कि अब्रॉड का 55 है, तो यहीं का 55 लाख एवरेज पैकेज है। मीडियन पैकेज इनका 8.5 है, मतलब आधे से ज्यादा बच्चा 8.5 लाख के ऊपर प्लेस्ड है। तो मुझे लगता है काफी बड़ी बात है। आप कोर ब्रांचेस ले रहे हैं तो फिर थोड़ा दिक्कत का है, पर जो सॉफ्टवेयर की ब्रांचेस हैं उसमें तो काफी अच्छा प्लेसमेंट है ही। सॉफ्टवेयर का लगभग प्लेसमेंट यहाँ का एवरेज 20 लाख जितना, मतलब 18-20 आप मान सकते हो। किसी भी कॉलेज का जो अच्छा प्राइवेट कॉलेज है जहां पे बहुत मस्त प्लेसमेंट है, आप किसी भी साइट पे जाओगे, आप कोरा पे जाओगे, आप शिक्षा डॉट कॉम पे जाओगे, या मतलब आप किसी भी जगह पे जहां पे स्टूडेंट अपने रिव्यूज देते हैं कॉलेज के बारे में, आपको पता चलेगा कि भैया ये कॉलेज के बच्चे प्लेसमेंट से बहुत खुश हैं। यहाँ पे बड़ी-बड़ी कंपनियां आती हैं, बच्चे बहुत खुश हैं। फर्स्ट ईयर वाला भी तारीफ करता है, फोर्थ ईयर वाला भी तारीफ करता है, सब बच्चे प्लेसमेंट्स की बहुत तारीफ करते हैं इस कॉलेज की। ठीक है, इसके अलावा देखिए यहाँ पे काफी ज्यादा कंपनी आई, काफी ज्यादा प्लेसमेंट हुए। फी जो सबसे बड़ी एक हमारे गले की फांस होती है एक प्राइवेट कॉलेज के अंदर, वो क्या होता है भाई? फी। कितने लोगों को पता है कि फी को मारने के लिए, फी से लड़ने के लिए हर कॉलेज, हर प्राइवेट कॉलेज एक चीज हमें प्रोवाइड करता है जिसका नाम है स्कॉलरशिप। तो जब भी हम एक प्राइवेट कॉलेज की बात करते हैं, वो प्राइवेट कॉलेज हमेशा हमें एक चीज प्रोवाइड करता है जिसका नाम क्या होता है? स्कॉलरशिप। तो अगर तुम यहां देखिए इस कॉलेज की जैसे computer artificial science, artificial engineering, sorry artificial intelligence और मशीन लर्निंग की जो है वो फी 15 लाख है, साढ़े पंद्रह लाख लगभग, है ना। ये सिर्फ हॉस्टल ट्यूशन फी बता रहा हूँ, हॉस्टल इंक्लूड नहीं है इसमें। तो बेटा डर के, मतलब डर के ही सुनो, क्योंकि ये 15 लाख तो सिर्फ हॉस्टल, हॉस्टल को हटा के ट्यूशन फी है। धीरे धीरे जाओगे नीचे 18 लाख भी है, तो 18 lakh computer science and financial technology, इसका 3 लाख फी ज्यादा है।
ठीक, इसके बाद और देखते हैं हम electronics engineering VLSI design and technology, इसके अंदर भी 18 लाख का फी है। तो मैक्सिमम इस कॉलेज से जो फी जा रही है वो 18 लाख जा रही है। जब आप कोई बहुत ही ज्यादा स्पेशल कोर्स ले रहे हो जिसमें काफी ज्यादा लेबोरेटरी और टेक्नोलॉजी वगैरह का यूज है जो इनके पास अवेलेबल है, उसकी फी एक्स्ट्रा है। तो यहाँ से मैक्सिमम फी जो आठ लाख, सॉरी अठारह लाख साठ हजार ट्यूशन फी बोल रहा हूं, सिर्फ ट्यूशन फी जाती है। पर क्या चीकू भैया इतनी फी हम दे पाएंगे? क्या हमारे लिए इतनी फी देना सहज है? क्या हम दे सकते हैं? तो बेटा देखो सीधी बात, अगर तुमको इस कॉलेज, अगर तुम्हारे पास फाइनेंशियल कंडीशन ठीक है तो कोई दिक्कत ही नहीं है फिर तो, है ना। पर अगर तुम्हारे पास फाइनेंशियल कंडीशन ठीक नहीं है, तुम मतलब ठीक है भी पर इतना पैसा नहीं देना चाहते हो, पर तुम चाहते हो कि ये तो बहुत अनरीजनेबल है हमारे लिए, हम इतना नहीं देंगे, तो बेटा फिर आपको क्या करना होगा, फिर आपको एक ऐसी चीज का मैं मतलब बताता हूं जो यहाँ पे अवेलेबल है जिसका नाम है स्कॉलरशिप। अभी इस कॉलेज में अगर आपने अच्छा स्कोर करा तो आप बहुत अच्छी स्कॉलरशिप उठा सकते हो, ठीक है। तो ये मैंने काफी हर एक चीज का यहाँ पे इंक्लूड कर दिया, पीडीएफ में आप देख लीजिए कितना फी है। इस कॉलेज के अंदर आपको कई तरह की स्कॉलरशिप मिलेगी बेटा, freeship scholar and achiever scholarship for BTech, तो ये आपके लिए मेन हो जाती है। आपको 100% तक स्कॉलरशिप मिल सकती है ट्यूशन फी के अंदर। बेटा आपको पूरा की पूरा ट्यूशन फी तक माफ हो सकता है अगर आप बहुत अच्छे स्कॉलर हो, और काफी सारे तरह की स्कॉलरशिप होती है कॉलेज के अंदर। तो यहाँ पे हर एक तरह की स्कॉलरशिप मैंने मेंशन कर दी, इनकी काफी बड़ी बड़ी डिटेल है, आप इनकी साइट पे जाके अच्छे से पढ़ सकते हो। और अगर सबसे बेस्ट है आपने इनका टेस्ट फोड़ दिया, आपका आईआईटी नहीं निकला, चलो ठीक है, आपका और कोई सा एग्जाम नहीं निकला तभी आप प्राइवेट कॉलेज कंसीडर कर रहे हो, तो आप थोड़ा रुको। आपका जो टेस्ट, इसका आपने फॉर्म भर दिया होगा, सेकंड स्लॉट का टेस्ट अभी होने वाला जून में, अगर आपने वो टेस्ट फोड़ दिया बेटा मैं बोल रहा हूं आपके लिए ना एकदम सारे दरवाजे खुल जाएंगे। ये कॉलेज बहुत बढ़िया, बहुत बड़ा, और आपको काफी अच्छे कॉस्ट में एजुकेशन मिल जाएगी क्योंकि आपने स्कॉलरशिप फोड़ दी है। तो अब आपके पास ये एक रास्ता बच जाता है। इसके बाद देखो मेरिट बेस्ड स्कॉलरशिप, लेटरल, ले, जो लेटरल एंट्री होता है ये आप लोगों के लिए नहीं होता। ये कुछ लोग ऐसा होता है कि टेंथ के बाद डिप्लोमा करते हैं, इलेवन ट्वेल्थ नहीं करते, डिप्लोमा करते हैं। उनके लिए डिप्लोमा वाले जब डिग्री में जाते हैं उसको लेटरल एंट्री बोलते हैं, तो ये आप लोगों के लिए नहीं है, ठीक है भाई। अब यहाँ पे देखिए अलग अलग तरह की स्कॉलरशिप है, हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप तक अवेलेबल है, ठीक है, अप टू थ्री, थ्री लाख। अब यहाँ पर पूरा की पूरा स्कॉलरशिप का स्ट्रक्चर दे रखा है। मिनिमम स्कॉलरशिप टेन परसेंट है, मतलब आपको एक प्राइवेट कॉलेज में इतनी टेन परसेंट तक तो स्कॉलरशिप मिली जाती है बुरी से बुरी हालत में, ठीक है। आपने कुछ भी परफॉर्मेंस कर दिया, टेन परसेंट स्कॉलरशिप आपकी कहीं नहीं जा रही। क्या ये बात आपको समझ में आ गई? चलो यार वीडियो लाइक करते चलो यार सब लोग, या ऐसे मत करो यार, वीडियो लाइक करते चलो यार तुम लोग, है ना। अभी तो अपन मेन जूसी पार्ट पे जा रहे हैं। अभी तक हमने स्कॉलरशिप देख लिया, हमने फी देख ली, अब हम बात करेंगे कि बेटा इस कॉलेज के अंदर जो भी ये कॉलेज का ऑनेस्ट रिव्यू है, जगह जगह की चीज है, वो भी मैंने यहाँ पर ऐड करें। तो कॉलेज के अंदर देखो सबसे बड़ी बात कि इंफ्रास्ट्रक्चर ऑफ कॉलेज, कॉलेज ऐसा कुछ खतरनाक नहीं है, पर काफी लगभग सारे प्राइवेट कॉलेज जैसा है, ठीक है। तो hostel life, campus life, food.
बहुत ही अच्छा है, मतलब बस होने वाला। हेलो हेलो, क्या मेरी आवाज आ गई है? मेरे प्रिय प्राणियों, क्या आपको मेरी आवाज आ रही है? हेलो हेलो, अच्छा तो आवाज आ रही है मतलब आप लोगों को फिर। हाँ तो भैया देख रहे हो कितना खतरनाक यहाँ का बच्चों ने रिव्यू दिया, लाइट ही चली गई। <laughs> लाइट नहीं गई थी एक्चुअली में, वो वायर हिल गया था इंटरनेट का, तो उसकी वजह से इंटरनेट चला गया था। चलो वापस शुरू करते हैं भाई। तो हमारे पास क्या हुआ कि भैया बच्चों ने बताया खाना बहुत अच्छा है, मजा आ जाता खाना खा के। इसके बाद देखो भैया यहाँ पे बहुत बहुत ज्यादा जो पॉपुलर है यहाँ पर, तो यहाँ पे क्या होता है कि सम करिकुलम के अंदर जो है, करिकुलम के बारे में कि आउटडेटेड टॉपिक यहाँ पे अभी भी पढ़ाए जाते हैं। तो बेटा ये यहाँ की दिक्कत नहीं है, कोर सब्जेक्ट में आज भी आउटडेटेड काफी जगह पे पढ़ाया जाता है, इसीलिए शायद कोर ब्रांचेस के अंदर कुछ कुछ ऊपर नीचे चल रहा है, पर नई चीजें भी साथ साथ आती जा रही है। जो आप एक्सपेरिमेंट्स करते हैं, जो आप इनोवेशन कर रहे हैं, या फिर जो आप प्रोजेक्ट ले रहे हैं, उसमें नई नई चीजें आती जाती है। ऑनेस्ट रिव्यू यहाँ पे बताया गया, फैकल्टी बोला है कि सम फैकल्टी, मतलब जो कुछ फैकल्टी है बहुत ज्यादा अच्छी होती है। अब यहाँ पे फैकल्टी के अंदर क्या है कि आपको अपने ब्रांच के अंदर जो फैकल्टी आपको पढ़ाने वाली है वो चेक करना है कि कितने परसेंटेज जो टीचर हैं वो प्रोफेसर आपको वेल क्वालिफाइड मिल रहे हैं, मतलब अच्छे पढ़े लिखे प्रोफेसर हैं जो एकदम पीएचडी वगैरह पे कर रखी है जिन लोगों ने, और या कितने प्रोफेसर ऐसे हैं जो सिर्फ एमटेक करे हुए, सिर्फ प्लेन एमटेक वाले प्रोफेसर आपको मिल रहे हैं। मतलब ऐसा क्या होता है, कुछ स्टूडेंट्स होते हैं कॉलेज से एमटेक कंप्लीट करते हैं, वहीं पे पढ़ाने लग जाते हैं, तो फिर वो बच्चों को थोड़ा कुछ कहीं डाइसी लगता है कि बड़े प्रोजेक्ट में वो लोग मदद नहीं कर पाते। तो ये चीज आपको यहाँ पे देखनी होती है। प्लेसमेंट्स तो बेटा आपको क्या करेगा, जितने भी प्राइवेट कॉलेज हैं सबसे अच्छा है। आईआईटीज एनआईटीज तो ऑब्वियसली मतलब तेईस तेईस पैकेज एक एक करोड़ के देती है, तो वो अलग बात हो गई, पर काफी ज्यादा पैकेज यहाँ का अच्छा है। मैं तो बोलता हूँ त्रिची, इसका हाईएस्ट पैकेज एनआईटी त्रिची से ज्यादा है, तो वो वाली बात भी है यहाँ पे। तो एवरेज पैकेज वगैरह काफी अच्छा है। फी यहाँ की हाई है, ये तो हमने बात कर ही लिया। अब यहाँ की बात करते हैं कंट्रोवर्सीज की। फी देख लिया, रिव्यू देख लिया, अब बात करते हैं कंट्रोवर्सी की। बेटा तो क्या हुआ था 2012 में इस कॉलेज का नाम बहुत ज्यादा उठा था। ये मेरे समय का कॉलेज है, मतलब जब मैं एडमिशन ले रहा था उस समय की बात है। तो 2012 में इस कॉलेज का नाम बहुत ज्यादा उठा था क्योंकि इसके अंदर कुछ कंट्रोवर्सीज जाग गई थी, जिसकी वजह से काफी लोगों ने डायरेक्टर का रेजिग्नेशन वगैरह मांगा था, बहुत ज्यादा प्रोटेस्ट हुआ था। ये एक खतरनाक चीज थी, काफी ज्यादा लोग इस तरह के कर, काम करते थे, मतलब प्रोटेस्ट करते थे, और मतलब बहुत ही ज्यादा एकदम से मैंने पहली बार ऐसा देखा था काफी ज्यादा स्टूडेंट एक प्राइवेट कॉलेज में ऐसे यूनाइट होके आ, किसी सिस्टम के अगेंस्ट कुछ बात कर रहे हैं। ऐसे सिस्टम की जो गलती है वो सब अपन उस चीज पे कमेंट नहीं कर सकते क्या था, पर ऐसा एक इस चीज में कंट्रोवर्सी में नाम आया था।
मैं बस वो वाली बात बता रहा हूँ। MIT के अंदर कोरोना के लिए भी बहुत बड़ा यहाँ पे हॉटस्पॉट बन गया था, काफी ज्यादा स्टूडेंट यहाँ पे कोरोना से आ, वो हो गए थे, मतलब सफिशिएंट कुछ भी ऐसा नहीं हुआ था, मतलब गाइडलाइन वगैरह कुछ आ, बोला गया था, एक बच्चे ने ऐसा ट्वीट करा था, काफी वायरल हो गया था वो चीज, ठीक। इसके बाद 21 में भी यही चीज यहाँ पे काफी ज्यादा हुई थी। तो बेटा ये जो है कॉलेज का नाम इस कुछ कुछ एक्टिविटी में काफी ज्यादा उठ के न्यूज चैनल्स में सामने आया था, ऐसी कंट्रोवर्सीज यहाँ पर निकल के आई थी इस कॉलेज को लेकर, ठीक है। अब यहाँ देखो बेटा, मैं इस कॉलेज का कंपैरिजन बता रहा हूं आपको अलग अलग कॉलेजेस से। तो सबसे पहली बात फी, तो मैं कंपैरिजन जो आपको बताऊंगा वो कंपैरिजन मैं MIT manipal का पांच कॉलेज से करूंगा, ठीक है। जरा ध्यान से देखिएगा, पांच कॉलेज। अरे भाई ये क्या हो रहा है यहाँ पे, एक मिनट रुकिएगा, थोड़ा अच्छे से इसको रिप्रेजेंट कर लेते हैं ना ताकि आपको दिक्कत ना हो। आगे भी है क्या? ये थोड़ा सा कष्टकारी हो गया है, कोई बात नहीं। हाँ, तो मैं आपको इसका पूरा जो कंपैरिजन बताऊंगा वो कंपैरिजन पांच कॉलेज के साथ बताऊंगा। तो यहाँ जितने भी प्राइवेट कॉलेज, जो बड़े प्राइवेट कॉलेज होने का क्लेम है जिनका, तो manipal है, manipal के अलावा बेनेट यूनिवर्सिटी, शिव नादर, एलपीयू और चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी। तो ये एक कॉलेज साउथ का है, बाकी ये सारे कॉलेज नॉर्थ के हैं। मैं कंपैरिजन बता रहा हूँ। फी देखो, चार साल की कंप्लीट फी बिना कोई स्कॉलरशिप के, सब कॉलेज में हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप अवेलेबल है, पर बिना कोई स्कॉलरशिप के हॉस्टल के साथ अगर तुमने एक रुपए की भी स्कॉलरशिप नहीं ली, हॉस्टल में तुम सबसे अच्छा रूम ले रहे हो, मतलब एक डिसेंट रूम ले रहे हो, और ट्यूशन में आप सबसे महंगा वाला अट्ठारह लाख वाला, बीस लाख वाला, जो भी सबसे ऊपर वाला कोर्स होता है वो ले रहे हो, तो आपका तेईस लाख चार साल की फी लगती है इस कॉलेज में। कहाँ? manipal में। बाईस लाख की फी लगती है बेनेट यूनिवर्सिटी में, पच्चीस लाख की फी लगती है शिव नादर यूनिवर्सिटी में, चौदह लाख की फी लगती है चार साल की एलपीयू में, हॉस्टल मिला के बता रहा हूं। अब यहाँ पे देखिए चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी में अठारह लाख की फी लगती है। तो सारे प्राइवेट कॉलेज के कंपैरिजन की फी मैंने यहाँ पे आपको दिखा दी। अगली चीज यहीं पे हाईएस्ट प्लेसमेंट दिखा देता हूं। manipal university का हाईएस्ट प्लेसमेंट 54, 57, बेनेट यूनिवर्सिटी का, शिव नादर यूनिवर्सिटी का 64 है, एलपीयू यूनिवर्सिटी का 64 है और चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी का 54.75 है। ये हाईएस्ट प्लेसमेंट है। किसके हाईएस्ट प्लेसमेंट? इन सारे के सारे पांच प्राइवेट कॉलेजेस के। तो manipal का हाईएस्ट प्लेसमेंट इन सब में सबसे कम ही है एक तरह से। क्लियर है? अब यहाँ पे अगर आप यहाँ पे बात करो फी की, तो manipal की फी सबसे ज्यादा है, शिव नादर की थोड़ी ज्यादा है, पर शिव नादर में भी अभी एक कंट्रोवर्सी हो गई, शायद आपको पता चला होगा, तो एक वो भी था। इसके अलावा manipal की भी फी यहाँ पे काफी ज्यादा, सेकंड हाईएस्ट है, पर इसका प्लेसमेंट लोएस्ट है बाकी सबके कंपैरिजन में। manipal का एवरेज पैकेज, तो बेटा सबसे ज्यादा बात है यहाँ के पैकेज की, एवरेज पैकेज की।
काफी ज्यादा प्राइवेट कॉलेज अपना एवरेज पैकेज फैब्रिकेट करते हैं। अब अगर फैब्रिकेट करते हैं तो इसमें क्या होता है, फैब्रिकेट में कुछ ना कुछ इंफॉर्मेशन ऊपर नीचे की जाती है, लेकिन manipal का एवरेज पैकेज सारे कॉलेजेस में सबसे ज्यादा है। तो हाईएस्ट पैकेज देखो एक अपनी जगह होता है, पर अगर हम माने कि मैं वो एक बच्चा नहीं हूं जिसको सबसे ज्यादा मिल रहा है, तो एवरेज पैकेज आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो manipal university ने अपनी वेबसाइट पे एवरेज पैकेज सबसे ज्यादा क्लेम किया है, साढ़े बारह लाख का एवरेज पैकेज यहाँ पे इन्होंने क्लेम कर रखा है, जो कि एक अपने आप में बड़ी बात है, क्योंकि दूसरे जो प्राइवेट कॉलेजेस हैं उतने उन्होंने इतना क्लेम नहीं किया। हालांकि मैं मानता हूं कि आपको इससे थोड़ा कम ही इमेजिन करना चाहिए, ठीक है। कंप्यूटर साइंस का इससे थोड़ा ज्यादा होता है, आई सॉफ्टवेयर की जो भी ब्रांचेस होती है इसका एवरेज पैकेज इससे थोड़ा ज्यादा होता है, पर अगर इन्होंने इतना क्लेम कर रखा है, एवरेज पैकेज इनका कंप्यूटर साइंस का 20 लाख तक भी आ रहा है, तो बेटा बहुत बड़ी बात हो जाती है, ठीक। यहाँ पे देखो, इसके अलावा चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी का एवरेज पैकेज कितना है, नाइन्टी फाइव हो गया, नाइन पॉइंट फाइव हो गया। एलपीयू का एवरेज पैकेज सबसे कम है क्योंकि यहाँ पे कोर ब्रांचेस बहुत ज्यादा होती हैं। उसके बाद शिव नादर यूनिवर्सिटी का 9 लाख है और बेनेट यूनिवर्सिटी का 11.1 लाख है। तो आप देख सकते हैं सारे के सारे प्राइवेट कॉलेजेस का कंपैरिजन फी में, हाईएस्ट पैकेज में, एवरेज पैकेज में। मैं उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल रहा होगा। तो यहीं तक था जो था, मैंने आपको सारी की सारी चीजें manipal के बारे में बताई और कंपैरिजन भी करके बताया सारी की सारे जितने भी एवरेज पैकेजेस हैं, प्लेसमेंट्स हैं, फी हैं उनके। तो इससे आप बहुत सोच समझ के फैसला लीजिएगा, क्योंकि बेटा हर एक पैसा कमाना बहुत मुश्किल होता है और प्राइवेट कॉलेज में अगर आप जा रहे हैं तो पूरी कोशिश करिए स्कॉलरशिप आपको मिल जाए। आप अगर किसी कॉलेज में ऐसी जगह पे एडमिशन ले रहे हैं जहाँ पे फीस ज़्यादा हाई है तो कोशिश करें एक अच्छी ब्रांच में एडमिशन लें जहाँ से प्लेसमेंट बहुत अच्छा हो। पहले रिव्यू लें, प्रोफेसर्स के बारे में अच्छे से चेक करें, पूरे अपने ऑप्शंस को एनालाइज करें, ठीक है, तभी एडमिशन लें। और बाकी कोई और आपको मेरे तरफ से मदद चाहिए हो किसी भी प्राइवेट कॉलेज के बारे में नेशनल लेवल पे, ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए this is me चीकू भैया signing off, bye bye, good night.